Hello student, I am Tamanna from Vishwas Navsharda Public School Bhuna. कल हमने क्लास सेवन्थ का chapter number three fibre to fabric start किया था, जहां हमने टॉपिक वूल डिस्कस किया था कि वूल हमें किस किस से मिलती है। आज का हमारा टॉपिक है वूल प्रोडक्शन। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आज इस वीडियो के लास्ट में आपको कुछ क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जिन क्वेश्चन के आंसर आपको फेयर नोटबुक में करने हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक वूल प्रोडक्शन, कि जो वूल है वो किस तरह से प्रोड्यूस होती है। देखिए, कल हमने पढ़ा था कि शीप है या फिर कैमल है, उनसे क्या है, हम उनकी फर को रिमूव कर लेते हैं, मतलब उनके ऊपर क्या होती है, बहुत सारी फर होती है जिससे वूल प्रिपेयर की जाती है। आज पूरा प्रोडक्शन का प्रोसेस हम स्टडी करेंगे। हेयर और fur that we get from animal is clean, processed and woven into wool. मतलब कि जो एनिमल से हमें फर मिलती है, सबसे पहले उनको कट कर लिया जाता है, फिर साफ किया जाता है, फिर उनको प्रोसेस, मतलब अलग-अलग प्रोसेस किए जाते हैं उनके ऊपर, फिर उनसे वूल तैयार की जाती है। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, वूल प्रोडक्शन। अब वूल प्रोडक्शन के लिए बहुत सारे प्रोसेस, अलग-अलग तरह के प्रोसेस हैं जो वूल प्रोडक्शन में इन्वॉल्व हैं। Let's look at them one by one. अब हम वूल प्रोडक्शन के हर एक प्रोसेस को वन बाय वन स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट स्टेप क्या है, शियरिंग। शियरिंग मीन्स कि जो हेयर्स हैं एनिमल के या फिर फर बोल सकते हैं, उन्हें रिमूव करना। Let look at figure 3.7. What do you think the man is the picture are doing? देखिए इस फिगर में देखिए कि जो मैन है वो क्या कर रहा है, शिप के हेयर रिमूव कर रहा है। यहाँ पे भी क्या कर रहा है, शिप के हेयर रिमूव कर रहा है, मीन्स उनकी फर को रिमूव कर रहा है और कलेक्ट कर रहा है। तो do you think this is helping और हर्टिंग द शीप? तो क्या आपको क्या लगता है कि ये शीप को हेल्प करते हैं या फिर हर्टिंग, मतलब या उसे चोट पहुंचाते हैं? Why should this activity to be done in summer और विंटर? क्या ये एक्टिविटी समर में की जाती है और विंटर में की जाती है? देखिए जो फर रिमूव की जाती है शिप की, वो कब की जाती है, समर में। क्यों? क्योंकि समर में फर उन्हें क्या करेगी, मतलब गर्मी देगी, इसकी वजह से समर में क्या कर दिया जाता है, उनकी फर को रिमूव कर दिया जाता है। बट विंटर्स में इस फर को रिमूव नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि इस फर के अंदर एयर ट्रैप्स हो जाती है, जो क्या करती है, बाहर की ठंड को अंदर आने नहीं देगी, मीन्स उसकी स्किन तक ठंड को नहीं जाने देगी, जिसकी वजह से वो कोल्ड से बचे रहते हैं या फिर ठंड से बचे रहते हैं। तो इसीलिए जो इनकी फर को रिमूव किया जाता है वो किया जाता है समर में, ताकि इन्हें गर्म, ताकि ये गर्मी से बच सके, और विंटर में नहीं किया जाता ताकि ये ठंड से बच सके। देखिए अब शियरिंग क्या है। The superficial removal of hair और fur of an animal is called shearing. मतलब कि सुपरफिशियल हेयर या फिर शीप के जो है या फिर एनिमल के हेयर को रिमूव करना, उसे हम क्या बोलेंगे, शियरिंग। अब shearing usually take place during spring और समर। जो शियरिंग है वो कब की जाती है, समर में की जाती है। अब shearing does not hurt the sheep. अब हम ये देख चुके हैं कि शेयरिंग जो है शीप को हर्ट नहीं पहुंचाएगी। क्यों? क्योंकि ये क्या करेगी, उसकी हेल्प करेगी। कब हेल्प करेगी, जब हम शेयरिंग समर में करेंगे। देखिए shearing does not hurt the sheep but actually help help them, मतलब उनकी क्या करेगी, हेल्प करेगी, because it remove the fur that makes them feel hot in summer. मतलब कि जो उनके हेयर हैं या फिर उनकी जो फर है वो उन्हें समर में या फिर गर्मियों में गर्म फील कराएगी, इसकी वजह से उनके फर रिमूव किए जाते हैं और वो उन्हें रिमूव फर जो है वो हेल्प करेगी। अब देखिए जो फॉलन और लूज हेयर हैं शिप के, उन्हें भी कलेक्ट कर लिया जाता है और उससे भी वूल तैयार की जाती है। अब फर्स्ट प्रोसेस था शियरिंग। शियरिंग मीन्स शीप के जो हेयर हैं या फिर एनिमल के जो हेयर हैं उन्हें रिमूव करना। सेकंड प्रोसेस क्या है, स्काउरिंग। इसमें क्या होगा, मतलब जो शीप के हेयर्स के अंदर डर्ट या फिर डस्ट होती है या फिर ग्रीस होती है उसे साफ करना, उसे क्लीन करना। The process by which shorn hair is washed to get rid of dirt, dust and grease is called scouring. मतलब कि उन्हें साफ करने के लिए जो हम करते हैं उसे क्या बोलते हैं, स्काउरिंग। अब scouring is usually done with the help of machine. अब स्काउरिंग जो की जाती है वो हैंड से नहीं की जाती, वो किसकी हेल्प से की जाती है, मशीन की हेल्प से की जाती है। सेकंड प्रोसेस था स्काउरिंग। थर्ड प्रोसेस क्या है, ग्रेडिंग। अब ग्रेडिंग में क्या है, after the wool is collected and clean, जब हम वूल को कलेक्ट कर लेते हैं और क्लीन कर लेते हैं तो उसके बाद उसकी क्वालिटी के अकॉर्डिंग उन्हें अलग-अलग कर लेते हैं। मतलब कि जो हमें प्राप्त हुई या फिर जो फर हमने ऑब्टेन की है एनिमल से वो किस टाइप की है या फिर उनकी क्वालिटी कैसी है, उनकी क्वालिटी के अकॉर्डिंग हम उन्हें अलग-अलग कर लेते हैं। तो वूल क्वालिटी Differ in term of length. जो वूल है वो क्या होगी, लेंथ में अलग होगी, कलर में अलग होगी, टेक्सचर में अलग होगी और इसको डाई करने की एबिलिटी भी क्या होगी, अलग अलग होगी। The process of sorting and grouping wool according to its feature is called grading. मतलब कि जो वूल है उसको सॉर्ट करना मतलब अलग अलग करना या फिर वूल के, वूल को अलग अलग ग्रुप में रखना, उनके इस फीचर को हम क्या बोलते हैं, ग्रेडिंग। मतलब कि वूल को उसके टेक्सचर के अकॉर्डिंग डिफ्रेंशिएट करना, उसे हम क्या बोलते हैं, ग्रेडिंग। अब नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, डाइंग। देखिए जो हमें शीप से वूल प्राप्त होगी वो क्या होगी, अलग-अलग कलर के होंगे। कुछ शीप से हमें वाइट हेयर मिलेंगे, कुछ से ब्राउन मिलेंगे, कुछ से ब्लैक मिलेंगे। तो क्या है, उन्हें डिफरेंट कलर में हम डाई करेंगे। तो कल, the process of colouring wool is called dyeing. मतलब कि वूल को कलर करने का जो प्रोसेस है उसे हम क्या बोलेंगे, डाइंग। डाइंग के बाद हम क्या करते हैं, ड्राइंग। देखिए after being washed and dyed, तो वूल जो है वो गीली हो जाती है, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, एक्स्ट्रा वाटर को रिमूव कर देते हैं रोलर्स की हेल्प से। तो dried wool is then weighed and packed into bales to be sent to mills. मतलब कि जो ड्राइड वूल है उसको हम वे करते हैं और बेल्स में पैक कर देते हैं, उसके बाद उसे मील्स में भेज दिया जाता है फैब्रिक बनाने के लिए या फिर क्लॉथ्स बनाने के लिए। नेक्स्ट है कि बेल्स से क्लॉथ किस तरह से बनाया जाएगा। देखिए in the mills the wool fibre is made into yarns and then made into cloth. मतलब सबसे पहले जो वूल फाइबर है उससे क्या तैयार होगा, यार्न मतलब धागे तैयार होंगे, उसके बाद उससे क्या तैयार होगा, फैब्रिक। जो बेल ऑफ वूल है सबसे पहले उसको एक बार फिर से वॉश किया जाता है ताकि उसकी डर्ट अच्छे से रिमूव हो जाए। They are then passed through a machine. फिर उसके बाद हम उसे एक मशीन में से पास करते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, कॉम्बिंग। अब कॉम्बिंग से है जैसे हमारे जो हेयर हैं वो लूज हो जाते हैं, उसी तरह कॉम्बिंग से जो यार्न है वो क्या हो जाते हैं, यार्न या फिर जो वूल फाइबर है वो क्या हो जाते हैं, लूज हो जाते हैं ताकि वो एक दूसरे के ऊपर अच्छे से ट्विस्ट हो सके। कॉल्ड वूल यार्न। मतलब कि जब थ्रेड जो है या फिर फाइबर जो है जब एक दूसरे के ऊपर अच्छे से ट्विस्ट हो जाते हैं तो उसे हम बोलते हैं वूल यार्न। तो yarn is wound into balls of wool. फिर यार्न जो है उसे हम क्या बनाते हैं, वूल्स की बॉल्स बना देते हैं इस तरह से। देखिए while which are either sold as such और are knitted और woven to make woollen fabric. देखिए जो यार्न है, या तो हम उसे डायरेक्टली ऐसे ही सेल कर देते हैं या फिर उससे स्वेटर या फिर कुछ और वुलन फैब्रिक तैयार किए जाते हैं और तैयार करने के बाद उन्हें सोल्ड किया जाता है। Figure 3.8 show the different step involve in wool production की वूल प्रोडक्शन में क्या प्रोसेस इन्वॉल्व होंगे बेल्स से क्लॉथ बनाने के लिए, वो प्रोसेस दिखाए गए हैं यहाँ। देखो जैसे ही बेल्स ऑफ फ्लीस ट्रांसपोर्ट हुआ मिल्स में, उसके बाद उसे वॉश किया गया। वॉश करने के बाद कॉम्बिंग की गई। कॉम्बिंग करने के बाद यार्न तैयार हो रहे हैं। यार्न तैयार होने के बाद उसे उससे रोल बना लिया इस तरह से या फिर इस तरह से रोल तैयार कर लिए जाते हैं। फिर उसका यूज किया जाता है या तो स्वेटर बनाने के लिए या फिर अदर कोई भी यूज हो सकता है जो वुलन क्लॉथ बनाने में हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है health hazard in wool production कि वूल प्रोडक्शन करने में क्या क्या मतलब हेल्थ से रिलेटेड बीमारियां हो सकती हैं। देखिए जो लोग वूल प्रोडक्शन में काम करते हैं या फिर वूल इंडस्ट्री में काम करते हैं तो उन्हें जो बीमारी हो सकती है कौन सी है, वो एंथ्रेक्स। ये एक रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है। जब वूल को सॉर्ट किया जाता है मतलब उसे क्लीन किया जाता है तो उसके अंदर एक बैक्टीरिया होते हैं डर्टी वूल में, जो क्या है वहां के मजदूर लोगों में चले जाते हैं और जो एंथ्रेक्स नाम की जो डिसीज है उसे स्प्रेड करते हैं। बट आजकल क्या है, एक वैक्सीन डेवलप की गई है एंथ्रेक्स को प्रिवेंट करने के लिए या फिर दूसरे जो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है उनको रोकने के लिए। Beside, people have also learned to manage animal well and prevent infection from spreading. मतलब कि एनिमल में भी इस बीमारी को फैलने से रोकने के लिए या फिर जो इन्फेक्शन है उसको फैलने से रोकने के लिए जो वैक्सीन है वो तैयार की गई है। ये था वूल प्रोडक्शन से क्या हेल्थ जो डिसीज है वो हो सकती है। अब हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इस लेसन के जो आपको फेयर नोटबुक में करने हैं। Let's we move on the questions. आज हम ओनली वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो यहाँ तक चैप्टर में कवर हो चुके हैं। देखिए नेम the following में the material made from fibre and use to make cloth. तो क्या चीज है ऐसा मटेरियल जिसका यूज क्लॉथ बनाने में किया जाता है? फैब्रिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है animal fibre that is obtain from the fur of sheep, camel, goat and rabbit. क्या ऑब्टेन करते हैं हम एनिमल की फर से? वूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है the process of superficial removal of hair from the coat of an animal, क्या बोलते हैं इसे? शीयरिंग। तो ये तीन क्वेश्चन है नेम the following. अब हम आंसर the following question पर चलते हैं जो हो चुके हैं यहाँ तक कवर, वही डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, name four breed of animal that give good quality wool, also mention the wool they produce. देखिए ये हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि जो फोर ब्रीड्स हैं एनिमल के उससे हमें कौन सी क्वालिटी ऑफ वूल मिलती है, ब्रीड का नेम बताना है और उससे ऑब्टेन होने वाली वूल का नेम बताना है। देखिए इसका आंसर है page number 33। This is the answer of question number 1। देखिए आप इसमें से कोई भी 4 क्वालिटी या फिर 4 नेम ऑफ ब्रीड लिख सकते हैं और उनसे ऑब्टेन होने वाली वूल का नेम आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how does the coat of animal help it to stay warm. ये हम पहले ही रीडिंग में डिस्कस कर चुके हैं कि जो कोट मीन्स जो एनिमल की फर है वो उन्हें गर्म रखने में किस तरह से हेल्प करती है। देखिए जो फर है वो क्या करेगी, अपने अंदर एयर को ट्रैप कर लेगी और एक इंसुलेटर या फिर इंसुलेशन की तरह काम करेगी। बाहर की जो कोल्ड है उसको अंदर मतलब एनिमल की स्किन तक पास नहीं होने देगी और एनिमल को क्या रखेगी, गर्म रखेगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर है पेज नंबर 32। देखिए this fur keeps the animal warm by trapping air in between its space, thus providing insulation. Next question है what is mohair wool, how is it different from Kashmiri wool. Mohair wool क्या है और ये कश्मीरी वूल से किस तरह से डिफरेंट है। कल हम इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं कि मोहेर वूल कौन सी है जो हमें अंगोरा गोट से मिलती है और कश्मीरी वूल कौन सी है जो हमें कश्मीरी गोट से मिलती है। तो ये किस तरह से डिफरेंट है एक दूसरे से। इसके आंसर में आप डिफरेंस में आप क्या लिखेंगे, पहले यहाँ से यहाँ तक लिख लेंगे कि mohair is kind of wool smoother than sheep wool which we get from hair of the angora goat. उसके बाद डिफरेंस में लिखेंगे आप कि mohair is light, durable and warm and is widely use to make sweater and soft furniture covering, but Kashmiri wool is या फिर Kashmiri fibre is luxury, soft and provide great warmth. ये, ये हम इसके आंसर में लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है list the step involve in wool production, briefly write about each step. जो आज हमने वूल प्रोडक्शन के स्टेप डिस्कस किए हैं तो ब्रीफली हमने हर एक स्टेप को लिखना है। जैसे पहले क्या था, शीयरिंग, फिर स्काउरिंग, उसके बाद जो भी स्टेप हैं grading, dyeing, drying, from bales to cloth, ये वूल प्रोडक्शन के स्टेप हैं जिस, जिसे हमने ब्रीफली एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर 5 है how is shearing beneficial to sheep. अब देखिए शीयरिंग मीन्स उनके हेयर्स को रिमूव करना, उनके लिए किस तरह से बेनिफिशियल है। किस तरह से बेनिफिशियल है कि वो उन्हें सर्दी में तो क्या करते हैं, जो फर है उनकी विंटर्स में क्या कर रही है, उन्हें ठंड से बचा रही है। बट शीयरिंग मीन्स हमने उसके हेयर रिमूव कर दिए, तो गर्मी में क्या है, जो हेयर है उन्हें गर्म रखेंगे। तो जब हम हेयर रिमूव कर देते हैं तो वो क्या करेंगे, उन्हें गर्म होने से बचा लेंगे। इसका आंसर आज ही हमने डिस्कस किया है। देखिए, Shearing does not hurt the sheep but actually help them because it remove the fur that makes them feel hot in summer. तो ये क्वेश्चन थे फाइव क्वेश्चन और ये थ्री क्वेश्चन जो आपको फेयर नोटबुक में राइट करने हैं with answer. If you have any problem you can call me. Thank you.